हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? My name is Sana Nair, your chemistry mentor, और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ हमारे इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म PW पर। तो बेटा आज आपके लिए लेकर आए हैं एक ब्रांड न्यू चैप्टर जिसका नाम है wastewater story. तो बेटा हमारे chapter water a precious resource में हम बहुत ही अच्छे से अपनी जिंदगी में वाटर की इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ चुके हैं कि भाई वाटर इतना प्रेशियस क्यों है, वाटर के यूजेस क्या हैं, इतना सारा पानी होने के बाद भी क्यों वाटर की शॉर्टेज है और कैसे हम उस वाटर की शॉर्टेज को ओवरकम कर सकते हैं। और बेटा आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा चैप्टर जो कि है wastewater story. अब देखो इमेजिन करो, हम नहाते हैं, एक बाल्टी दो बाल्टी से नहा लिए, ठीक है। हम क्या करते हैं, कपड़े धो रहे हैं, दो बाल्टी से कपड़े धो रही है, साफ सफाई करनी है, पोछा लगाना है, तीन बाल्टी यूज हो गई। तो बेटा आखिरकार ये सारा पानी जा कहाँ रहा है? अब एक बात बताओ, आप नहा रहे हो, आपके ऊपर पानी पड़ते ही पानी छूमंतर हो जाता है, गायब हो जाता है? नहीं ना। अब एक बात बताओ, पोछा लगाना है तो पोछा लगाने के बाद वो जो बाल्टी का पानी है जिसमें पहले पोछा लगाते हैं, फिर गंदा पोछा बाल्टी में डिप करते हैं, फिर लगाते हैं, तो वो पानी कहाँ जा रहा है? आप बर्तन धो रहे हो, वो पानी बर्तनों पे पड़ती गायब हो जाता है? नहीं होता ना। तो बेटा जितना भी पानी हम यूज करते हैं वो सारा यूज होने के बाद क्या हो जाता है? वो पानी गंदा हो जाता है। क्या हो जाता है? गंदा हो जाता है। तो आइए बेटा देखते हैं कि क्या लिखा है। Clean water is a basic necessity of our life. हम बहुत अच्छे से जानते हैं, इसमें तो भाई कोई समझाने वाली बात ही नहीं है। We use clean water every day for drinking, bathing, washing clothes, cooking food, washing utensils, et cetera, et cetera, et cetera. बहुत अच्छे से हम बेटा ये बात जानते हैं, पर इन सब यूजेस में जब पानी का प्रयोग होता है तो बेटा वो पानी, अब सोचो बर्तन धुल रहे हैं, सारी जूठन जो है वो पानी में जा रही है, पानी गंदा हो रहा है, पोछा लग रहा है, पानी गंदा हो रहा है, होली में एकदम लाल पीले नीले बन के नहा रहे हैं, पानी गंदा हो रहा है। तो बेटा इस सारे गंदे पानी को, इस सारे गंदे पानी को जिसमें इतनी सारी इंप्योरिटीज हैं, जिसमें इतनी सारी चीजें हैं, गंदगी है, उसे कहा जाता है वेस्ट वाटर। तो जैसे हमारे चैप्टर का नाम है wastewater story, तो वेस्ट वाटर जानना जरूरी था, तो देखिए हमने जान लिया।
When we use water for various purposes, we make the water dirty. हम पानी को गंदा कर देते हैं। The black brown water containing lather, lather माने की झाग, and mixed with dirt, grease, which comes from the sink of the kitchen, washing machine, bathroom shower or bathtub and goes down the drain in our households is dirty water, and this used water, this dirty water is called waste water. तो बेटा जिस पानी में झाग है, गंदगी है, कैसी गंदगी? जो हमारे बाथरूम से ह्यूमन वेस्ट वगैरह ये सब वाली गंदगी, फूड जो हम धोते हैं वो गंदगी, सोप्स, झाग, सब कुछ, उस गंदे पानी को क्या कहा जाता है? वेस्ट वाटर कहा जाता है। ठीक है बेटा, क्लियर हो गई ये बात। अब देखिए, again when we flush the toilet then the feces and the urine go down the drain with the water, है ना बेटा, नाली से क्या होता है, पानी नीचे चला जाता है। So the filthy water which comes out from the toilet and goes into the drain is also dirty water. ये आपको बता रहे हैं, ये आपको रियलाइज करवाना चाह रहे हैं कि देखो भैया पानी कितने कितने तरीकों से गंदा हो सकता है। Thus, the wastewater may also contain feces or human excreta. From this, we conclude that in everyday life, we convert clean water into dirty water और वेस्ट वाटर। तो अब बेटा मुझे एक बात बताओ कि ये जितना भी वेस्ट वाटर है, जितना भी पानी हम रोज गंदा कर रहे हैं, उसमें इम्प्योरिटीज जानबूझ के नहीं हो ही रही है मिक्स, तो बेटा वो पानी आखिरकार जाता कहाँ है? कोई आपके घर पे आते हैं नॉक नॉक नॉक, आज का जरा अपना वेस्ट वाटर हमें दे दो, ऐसा तो नहीं होता ना। तो बेटा वो सारा पानी जाता है किसमें? नालियों में जाता है। किसमें जाता है? ड्रेन्स में जाता है। और ड्रेन्स को बेटा, इन नालियों को क्या कहा जाता है? सीवर्स कहा जाता है। तो बेटा ये जो सारा गंदा पानी है ये पाइप्स में, नालियों में घूम रहा होता है। अभी आगे पढ़ेंगे क्यों घूम रहा होता है। और बेटा the waste water and the faeces from the homes and other buildings which is carried away in sewers is called sewage. तो बेटा वो गंदा पानी, वो गंदा पानी जो सीवर्स में, जो नालियों में, जो ड्रेन्स में घूम रहा है इधर उधर इधर उधर, उसको क्या कहते हैं बेटा? उसको कहा जाता है सीवेज। क्या कहा जाता है उस वेस्ट वाटर को? क्या कहा जाता है? सीवेज। भैया सीवर्स में घूम रहा है, हमने सीवेज बोल दिया, तो बेटा वेस्ट वाटर सीवेज, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब जब हम इतनी देर से भैया बोली जा रहे हैं कि मैम सीवेज में गंदगी है, वेस्ट वाटर गंदा है, उसमें ये है वो है वगैरह वगैरह वगैरह, तो आइए बेटा देख लेते हैं वो सारे वगैरह वगैरह, वो सारी चीजें जो इस वेस्ट वाटर में, सीवेज में पाई जाती हैं। देखिए बेटा, sewage is a liquid waste.
Most of the sewage is dirty water having dissolved and suspended impurities. उसमें सारी इम्प्योरिटीज, सारी मिलावटें क्या होती हैं? घुली होती हैं। और उन सारी मिलावटों को, उन सारी इम्प्योरिटीज को बेटा जी कहा जाता है कंटामिनेंट्स या फिर पॉल्यूटेंट्स। तो आइए चलिए बच्चा देखते हैं कि सीवेज में कैसे कैसे पॉल्यूटेंट्स, कैसे कैसे कंटामिनेंट्स जो हैं वो घुले हुए हैं, मिले हुए हैं। तो बेटा आइए देखते हैं कॉम्पोजिशन ऑफ सीवेज कि आखिरकार सीवेज बना किससे हुआ है। Sewage is a complex liquid mixture containing water, dissolved and suspended solids, organic and inorganic impurities, बहुत सारी चीजें, बैक्टीरिया, ये देखिए microbes such as protozoa etcetera, ये सब प्रेजेंट होता है। बहुत ही गंदा पानी है बेटा वो। तो देख लीजिए, देखते हैं कि क्या-क्या चीजें प्रेजेंट हैं। The organic impurities present in the sewage are, बेटा ऑर्गेनिक इंप्योरिटीज कौन सी होती हैं ये आपको लर्न करनी है, जैसे कि ह्यूमन फीसिस जो एनिमल वेस्ट होता है, ह्यूमन वेस्ट होता है ना, animal waste, human waste, urea जो यूरिन से आता है, oil, fruit, vegetable waste, pesticides etcetera, ये सब ऑर्गेनिक वेस्ट होता है बेटा जो पानी में मिला होता है, पानी को गंदा बनाता है। आइए देखते हैं the inorganic impurities present in the sewage are, inorganic waste कौन सा होता है बेटा? नाइट्रेट्स होते हैं, फॉस्फेट्स होते हैं, मेटल्स भी मिले होते हैं। The nutrients present in the sewage are nitrogen and phosphorus. ठीक है बेटा। The bacteria present in the sewage include those bacteria which cause waterborne diseases such as cholera and typhoid. तो बेटा उस पानी में सिर्फ वो जो देखने वाला गंद नहीं है कि अरे वो रही प्लास्टिक की बोतल, अरे वो रहा चिप्स का पैकेट, वो भी है गंद, बट उसके अलावा बैक्टीरिया, छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो डिजीजेस कॉज करते हैं, ये सब भी होता है उस गंदे पानी में। नेक्स्ट देखिए बेटा, The other microbes present in sewage are protozoa which cause waterborne diseases called dysentery. तो बेटा डिजीजेस भी आपने देख ली, तो देख लिया वो गंदा पानी जो है वो कितना हार्मफुल है। तो अब बेटा खुद सोचिए, हमने ये चीज रियलाइज कर ली कि जो पानी है वो बहुत ही ज्यादा गंदा है और वो बहुत सारे डिजीजेस जो है वो कॉज कर सकता है। तो बेटा उस गंदे पानी का हमारे घर से निकलना तो जरूरी है ही। और बेटा आप ये बात जानते हो कि जनरली जितना भी नालियों में जितना भी गंदा पानी है, ड्रेन्स में, सीवर्स में जितना भी पानी है, वो अल्टीमेटली बेटा वो अल्टीमेटली नदी में जाकर ही मिलता है। ठीक है, नदी में ही उसे डंप कर दिया जाता है। तो अब बेटा खुद सोचिए, let us suppose, let us suppose मेरे पास क्या है, मेरे पास ये कोई ऐसे पाइप सी है, ठीक है, जिसमें क्या है, सारा गंदा पानी है, सारा गंदा पानी बेटा इस पाइप में है जो मैं नदी में यहाँ पे डाल रही हूँ। सारा ह्यूमन एक्सक्रीटा, सारे बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ सब हैं और मैंने नदी में ये पानी डाल दिया। कुछ ही दूर बेटा यहाँ पे एक गांव बसा हुआ है जो इस नदी के पानी पे डिपेंड करता है अपनी डे टू डे एक्टिविटीज के लिए। तो बेटा सोचो, ये सारा गंद, ये जो सारा गंदा पानी नदी में मिला है वो बेटा बह बह के कहाँ जाएगा, यहाँ तक जाएगा। और यहाँ पे बेटा जो लोग लह-, रह रहे हैं वो इसी पानी को कंज्यूम करेंगे और क्या हो जाएंगे, बीमार पड़ जाएंगे। तो बेटा इस गंदे पानी को, इस वेस्ट वाटर को वाटर बॉडीज में डंप धड़म करने से पहले क्या करना पड़ता है, इसे ट्रीट करना पड़ता है, इसका साफ सफाई करनी पड़ती है। तो आइए बेटा देखते हैं कि क्या हो रहा है। An underground pipe which carries away the dirty drainage water and waste matter is called sewer. मैंने आपको बता दिया बेटा कि जो ये हमारी पाइप्स होती हैं, ये जो ड्रेन्स हैं, उनको क्या कहा जाता है, सीवर कहा जाता है। और इन पाइप्स का, इन पाइप्स का बेटा एक एक्सटेंसिव नेटवर्क, इन पाइप्स का बेटा एक एक्सटेंसिव फैला हुआ नेटवर्क क्या कहलाता है, सिवरेज कहलाता है। देखिए, the provision of drainage at a place by laying sewers, बहुत सारे पाइप्स बिछा दी, बहुत सारे सीवर्स बिछा दिए, तो उनको बेटा क्या कहा जाता है, सीवरेज कहा जाता है। क्या कहा जाता है, सीवरेज कहा जाता है। एक एक्सटेंसिव नेटवर्क ऑफ पाइपलाइंस जिससे गंदा पानी जा रहा है इधर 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 इधर, उसे कहते हैं सीवरेज। अब आइए देखते हैं बेटा कि क्या हो रहा है। ये let us suppose बेटा ये बहुत सारे घर हैं एक लाइन में, भाई जैसे हमारे घर बने होते हैं एक के बाद एक, तो ये हमारे घर बने हुए हैं। हर घर के नीचे बेटा पाइपलाइन का नेटवर्क है जिसमें क्या जा रहा है, सीवेज जा रहा है, गंदा पानी जा रहा है, ठीक है, ओके। अब बेटा ये सारा पानी जो है क्या होगा, ये सारा गंदा पानी, ये जितना भी सीवर्स हैं ये क्या करेंगी, ये उस गंदे पानी को अल्टीमेटली बेटा नदियों में लाके क्या कर देंगी, डंप कर देंगी, धड़म। बट हमें ये नहीं करना। क्यों नहीं करना बेटा, ये हम ऑलरेडी यहां समझ चुके हैं, हमने एग्जाम्पल देख लिया है। तो बेटा ये सारा गंदा पानी जो यहां से निकल रहा है, सारा सीवेज निकल रहा है, इससे पहले कि वो किसी भी वाटर बॉडी में जाके धड़म होके डंप कर दिया जाए, उससे पहले बेटा जी उसे क्या करा जाता है, उससे पहले उसे उस गंदे पानी को ट्रीट करा जाता है, उस गंदे पानी को ट्रीट करा जाता है, उस गंदे पानी को क्लीन करा जाता है, ताकि जब हम उसे वाटर बॉडी में धड़ाम करके डाल दें तो क्या हो, इंसानों को, ह्यूमंस को प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि भाई हमने पढ़ा है ना कि फ्रेश वाटर की कमी कितनी है, फ्रेश वाटर की कमी इतनी, अगर हम इन नदियों को भी क्या करना शुरू कर दें, नदियों में भी ये गंदा पानी डालना शुरू कर दें तो कैसे बात बनेगी। तो बेटा ये सारा गंदा पानी इससे पहले कि नदी में जाए, उससे पहले हम क्या करते हैं, उसे ट्रीट करते हैं, उसे क्लीन करते हैं। और उसे क्लीन कहाँ करते हैं, उसे क्लीन करते हैं बेटा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में। कहाँ क्लीन करते हैं उसको? वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में। तो बेटा ये जो हमारा एक्सटेंसिव पाइपलाइन का नेटवर्क था ना, एक सीवर यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, सारा जो गंदा पानी है, सारा सीवेज मिलके जो यहाँ पे आ रहा है, तो ये जो मेरा एक्सटेंसिव नेटवर्क था इसको बेटा सीवरेज बोलते हैं। और ये क्या है? ये एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है भैया, हमें नहीं ट्रांसपोर्ट करता ये एक जगह से दूसरी जगह, ये सीवेज को ट्रांसपोर्ट करता है। कहां से? हमारे घर से लेकर ये सीवेज को लेकर आता है कहां पे? वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में। तो बेटा आपको sewers, sewage, sewerage, waste water treatment plant और क्यों बेटा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की जरूरत पड़ती है, क्या आपको ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? समझ आया कि नहीं आया? बहुत बढ़िया भैया, मन की आवाज मेरे को सुनाई दे जाती है। तो अब बेटा आइए, आइए बेटा, अब हम इस वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट को जो है अपने इस टॉपिक को शुरू करते हैं। अब यहाँ पे यही लिखा है जो मैम ने अभी तक आपको बताया। Sewerage is an underground network of interconnected pipes that transport or carry the sewage from the place where it is produced, मतलब हमारे घरों में, बिल्डिंग्स में, ऑफिसेज में, और कहाँ लेकर जाता है? To the sewage treatment plant या फिर waste water treatment plant where it is processed. और उसको प्रोसेस क्यों करा जाता है? ताकि नदियों में उसको डंप करने से पहले हम उसको साफ कर लें, ताकि नदियां जो हैं भैया शुद्ध ही रहे, पवित्र ही रहे, प्योर ही रहे उनका पानी। ठीक है, तो आइए देखते हैं बेटा यहाँ पे क्या लिखा है। Drinking of water contaminated with sewage will spread diseases in the people which can lead to death. यही सब मैंने आपको बेटा बताया कि जो लोग कुछ दूर गांव में रह रहे थे, अगर वो वो गंदा पानी पी ले जिसमें इतने सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, फीसेस हैं, एनिमल वेस्ट है, तो सोचो बेटा उनकी बॉडी का क्या होगा, it can even lead to death. ठीक है, The discharge of the untreated sewage into rivers can also kill the fish and other aquatic animals. उनके इकोसिस्टम को भी प्रॉब्लम है, ठीक है। Sewage water should be treated suitably before releasing it back into the environment. The processing of sewage to remove pollutants and make it harmless so that it may be disposed of safely in the rivers is called sewage treatment. तो बेटा इस पूरे प्रोसेस को, किस प्रोसेस को, कि सीवेज के पानी को, सीवेज वेस्ट वाटर को हम ट्रीट कर रहे हैं नदियों में उसको धड़म करने से पहले, उसको डंप करने से पहले, इसको क्या कहा जाता है? सीवेज ट्रीटमेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सीवेज ट्रीटमेंट। और ये होती कहाँ है? ये सीवेज ट्रीटमेंट बेटा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में होता है। क्लियर है बेटा, समझ आ गया? तो आइए बेटा शुरू करते हैं और डिटेल में जानते हैं कि आखिरकार वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में पानी को कैसे साफ करा जाता है। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, चलिए बेटा शुरू करते हैं। Treatment of wastewater involves physical, chemical and biological processes which remove the physical, chemical and biological matter that contaminates the wastewater. बेटा जी हम अभी तक पढ़ चुके हैं, क्या पढ़ चुके हैं कि जो हमारा वेस्ट वाटर है यानी कि जो हमारा सीवेज है उसमें बहुत सारे कंटामिनेंट्स हैं, बहुत सारे पॉल्यूटेंट्स हैं। और बेटा उनकी कैटेगरीज कैसे कैसे हैं? कुछ हमारे पास बायोलॉजिकल मैटर है, कुछ हमारे पास बेटा बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स हैं, जैसे कि बेटा क्या हो गया, हमारा एनिमल वेस्ट हो गया है ना, हमारा एनिमल वेस्ट हो गया, हमारा ह्यूमन एक्सक्रीटा हो गया, ये सब क्या हो गए अमंग मैनी अदर्स एटसेट्रा, ये सब क्या हो गए हमारे बायोलॉजिकल वेस्ट हो गए। इनको ट्रीट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बायोलॉजिकल प्रोसेस करना पड़ेगा। फिर बेटा हमारे पास कुछ आता है केमिकल मैटर, कुछ हमारे पास केमिकल वेस्ट आते हैं, जैसे कि बेटा हमारे केमिकल्स हो गए, ये तो मैम हमें समझ आ ही गया था, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं फिजिकल वेस्ट। बेटा फिजिकल मैटर प्रेजेंट होता है सीवेज में, जैसे कि क्या हो गए बेटा हमारे पत्थर हो गए, कंकड़ हो गए, ये सब क्या है हमारे पत्थर कंकड़, भैया ऐसे ही लिख देते हैं पत्थर कंकड़, ये सब क्या है, ये सब हमारे फिजिकल वेस्ट हैं जो इस पानी में प्रेजेंट है। तो इनको बेटा ट्रीट करने के लिए, बायोलॉजिकल मैटर को ट्रीट करने के लिए बायोलॉजिकल प्रोसेस, केमिकल मैटर को ट्रीट करने के लिए केमिकल प्रोसेस, फिजिकल मैटर को ट्रीट करने के लिए फिजिकल प्रोसेस। तो चलिए बेटा पहला पॉइंट पढ़ते हैं। तो जब भी बेटा हम किसी गंदे पानी को देखते हैं, हमने कभी ना कभी अपने जीवन में कोई ना कोई खुली हुई नाली तो देखी ही होगी जिसमें गंदा पानी होगा। तो एकदम से देखने में, एकदम से उसको देखने में हमें उसमें क्या दिखता है भाई? ह्यूमन वेस्ट, एनिमल वेस्ट, ये सब थोड़ा देखना मुश्किल हो जाता है, है ना। केमिकल्स वगैरह तो भाई घुले हुए हैं, ये सब तो हमें वैसे ही देखना मुश्किल है। एक ही नजर में उस सीवेज को देखने पे हमें उसमें दिखता है भैया ये चिप्स के पैकेट पड़े हैं, ये कोका कोला की बॉटल पड़ी हुई है, ये कुछ लकड़ी गिरी हुई है, कोई बड़ा सा पत्थर उसमें पड़ा हुआ है, प्लास्टिक की बॉटल उसमें है। तो बेटा सबसे पहले आओ इन्हीं चीजों को सेपरेट कर लेते हैं, ये बड़ी बड़ी चीजों को। अब कैसे करोगे? हाथ से उठाओगे क्या? ही नहीं। देखो बेटा क्या करते हैं, waste water is passed through a bar screen. बेटा बार स्क्रीन ना ऐसी सी होती है, देख रहे हो, इनमें ऐसे ऐसे बार्स लगी हुई हैं। तो क्या होता है बेटा, जो हमारा गंदा पानी है ना वो ऐसे यहाँ से पास किया जाता है। तो उसमें बेटा जितनी भी ये सारी चीजें हैं, देखिए ये प्लास्टिक की हमारी बॉटल हो गई, ये चिप्स का कोई पैकेट हो गया, कोई पॉलिथीन गिरा हुआ है, कुछ कंकड़ गिरा हुआ है, कुछ लकड़ी कोई टहनी गिरी हुई है, ये सब क्या रह जाते हैं बेटा, ये सब इसी तरफ रह जाते हैं। और हमारा जो पानी है बेटा गंदा ही है, अभी हमने बस उसमें से बड़ी बड़ी चीजें निकाली हैं। पहला स्टेप क्या है? पहला स्टेप है बेटा पानी को बार स्क्रीन से पास कराना, ताकि ये बड़ी बड़ी चीजें जो हैं वो इसी तरफ रह जाए बेटा और पानी जो है वो आगे बह जाए, ताकि हम उसकी फर्दर प्रोसेसिंग कर सकें। चलिए बेटा नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है आइए देखते हैं। Water then goes to a grit and sand removal tank. कौन से टैंक में भेजते हैं बेटा? Grit and sand removal tank में भेजते हैं। यहाँ पे बेटा जब हमारा गंदा पानी, जब हमारा वेस्ट वाटर, जब हमारा सीवेज यहाँ पर आता है, तब ना हम उसकी स्पीड को ना बहुत कम कर देते हैं। क्या कर देते हैं? धीमा कर देते हैं, उसकी स्पीड को बहुत ही ज्यादा कम कर देते हैं। तो जब हम ऐसा करते हैं, पानी बड़े ही धीरे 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 ऐसे बह रहा है, तो उस टाइम बेटा जितनी भी रेत है, जितनी भी पत्थर कंकड़, ये सब छोटी छोटी चीजें हैं, ये क्या हो जाता है, ग्रिट सैंड, ये सब चीजें नीचे बैठ जाती हैं। देखिए the speed of the water is decrease to allow the sand, grit and the pebbles, छोटे छोटे पत्थर जो ये इससे पास कर गए ना, छोटे छोटे पत्थर ऐसे ऐसे जो इन बार्स से पास कर गए, तो वो बेटा नीचे बैठ जाते हैं। किस स्टेप में? हमारे सेकंड स्टेप में। कौन सा? Grit and sand removal tank में। ठीक है बेटा, समझ आया कि नहीं आया? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट बेटा थर्ड स्टेप पे चलते हैं और अब देखो यहाँ पे क्या होता है। थर्ड स्टेप में ना हम अपने पानी को ना बिल्कुल क्या करते हैं, डिस्टर्ब ही नहीं करते भैया। जैसे हम कहते हैं ना मम्मी खेलने जा रहा हूँ डिस्टर्ब मत करना, मम्मी पढ़ रहा हूँ डिस्टर्ब मत करना, वैसे ही हम पानी को इस स्टेप में बड़े बड़े टैंक्स में डाल देते हैं और उसे बिल्कुल अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं भैया, उसे छोड़ ही देते हैं। The water is then allowed to settle in a large tank which is sloped towards the middle. इसको अभी हम समझते हैं कि क्या कहना चाह रहा है। देखो बेटा, ये जो टैंक्स होते हैं ना, ये नॉर्मल टैंक्स तो ऐसे से होते हैं, ये वाला जो स्टेप थ्री का टैंक है ना, it is sloped in the middle. इसका क्या मतलब है, इसमें स्लोप है पर कहाँ पे है, मिडल में है, बीच में है। तो बेटा जब इन टैंक्स में हम पानी को छोड़ देते हैं तो क्या होता है, ये बेटा मेरे पास पानी है इस टैंक में और मैंने पानी को ऐसे छोड़ दिया, तो इन टैंक्स में जितना भी बेटा एनिमल वेस्ट है, ह्यूमन फीसीज है, वो सारा बेटा यहाँ नीचे क्या होने लगता है, सेटल डाउन होने लगता है। ये स्लोप हमने ऐसा ऐसा बनाया ना स्लोपी एरिया, तो यहाँ क्या होता है, पानी हमारा ऊपर है और जितना भी हमारा ह्यूमन वेस्ट है, एनिमल वेस्ट है, एक्सक्रीटा, फीसेस, ये क्या होते हैं, ये नीचे सेटल डाउन होने लगते हैं। अब ये सब क्या है, ये सब है solid part of the sewage. बेटा ये पूरा पानी क्या था, ये पूरा गंदा पानी था सीवेज, और ये इस पूरे सीवेज का कैसा पार्ट है, सॉलिड पार्ट है। तो बेटा जी solid part of the sewage को हमने एक नाम दे दिया है जिसे कहते हैं स्लज। क्या बोलते हैं, स्लज बोलते हैं। तो आइए देखते हैं बेटा, यही लिखा हुआ है। The water is then allowed to settle in a large tank. बड़े से टैंक में उसको छोड़ देते हैं। देखिए, which is sloped towards the middle, उसके मिडल में क्या है, स्लोप है, ये भी मैंने आपको बता दिया। Solids like the feces settle down at the bottom and are removed with a scraper. तो बेटा यहाँ पे जो हमारा सॉलिड फीसीज और ये सारी जो स्लज है जो यहाँ नीचे बैठ गया है, उसको हम स्क्रेपर की मदद से क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। ये नहीं चाहिए ना हमें, पानी को साफ ही तो कर रहे हैं ना, हर स्टेप पे हम कोई ना कोई चीज क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो स्लज, यहाँ पे ये जो स्लज है, इसको हम कैसे रिमूव कर रहे हैं, स्क्रेपर की मदद से रिमूव कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, दिस इज द स्लज, जैसे कि मैंने आपको बताया। A skimmer removes the floatable solids like oil and grease. और बेटा जी आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि ऑयल हो गया, ग्रीज हो गया, ये जनरली चीजें क्या होती हैं, पानी पे फ्लोट कर रही होती हैं। ये क्या कर रही होती हैं, पानी पे ऐसे फ्लोट कर रही होती हैं। तो बेटा एक स्किमर नाम का एक डिवाइस होता है जिसका इस्तेमाल करके हम इन फ्लोटेबल जो चीजें, जो हमारा वेस्ट फ्लोट कर रहा है उसे भी हटा दिया, और स्क्रेपर की मदद से जो सॉलिड हमारा नीचे बैठ गया उसे भी हटा दिया। और बेटा फिर हम क्या करते हैं, फिर हमारा ये जो पानी है उसे हम कलेक्ट करके नेक्स्ट टैंक में भेज देते हैं। और बेटा अब आप सोच रहे होगे कि मैम इस स्लज का क्या होता है, तो बेटा हम कोई भी चीज वेस्ट नहीं करते हैं, हर चीज का इस्तेमाल करते हैं। तो बेटा ये जो स्लज है ना, स्लज जो क्या है, ह्यूमन एक्सक्रीटा है, एनिमल वेस्ट है, which is the solid part of the sewage. इसको बेटा जी एक और टैंक में भेजा जाता है जहां पे क्या होता है, जहां पे एनारोबिक बैक्टीरिया, जहां पे बेटा एनारोबिक बैक्टीरिया इस स्लज को डीकंपोज करते हैं, इस स्लज को तोड़ना शुरू करते हैं और प्रोड्यूस करते हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों बायोगैस। क्या प्रोड्यूस करते हैं? बायोगैस। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि बायोगैस एक बहुत ही अच्छा फ्यूल है और इससे हम इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो देखिए बेटा, A skimmer removes the floatable solids like oil and grease. Water so cleared is called clarified water. And बेटा जी ये जो हमारा पानी बच गया है, ऊपर से स्किमर ने फ्लोटेबल सॉलिड्स को हटा दिया, फ्लोटेबल चीजों को मतलब नीचे वाला स्लज भी हट गया स्क्रेपर से, तो ये जो हमारा पानी बचा इसको हम बोलते हैं क्लैरिफाइड वाटर। क्या बोलते हैं? सही पकड़े हैं, क्लैरिफाइड वाटर बोलते हैं। ठीक है बेटा, यहां तक क्लियर हो गया, एक एक लाइन मैंने आपको यहाँ पे समझा दी। ओके, नेक्स्ट देखिए, the sludge is transferred to a separate tank where it is decomposed by anaerobic bacteria. ये भी मैंने आपको बताया बेटा, एनारोबिक बैक्टीरिया वो होते हैं जिनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, वो क्या करते हैं, वो इस स्लज को डीकंपोज, तोड़ना शुरू करते हैं और प्रोड्यूस करते हैं biogas. Is produced in the process which can be used as a fuel और can be used to produce electricity. Clear है बेटा, समझ आ गया आपको? स्टेप थ्री बिल्कुल क्लियर हो गया है कि नहीं हुआ है, मुझे कमेंट्स में जरूर बता देना। ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखिए अगला स्टेप क्या है। अगले स्टेप में बेटा जो हमारा पिछले पहला स्टेप क्या था, हमने बार स्क्रीन से पास कराए, बड़ी बड़ी जो चीजें थी प्लास्टिक प्लास्टिक पत्थर कंकड़ वो सारे क्या हो गए, सेपरेट हो गए। उसके बाद हमने सेकंड स्टेप में क्या करा, सेकंड स्टेप में हमने उसको पानी की स्पीड को स्लो कर दिया ताकि रेत जो है, ग्रिट जो है, पेबल्स जो है वो नीचे जाके बैठ जाए। थर्ड स्टेप में हमने क्या करा, थर्ड स्टेप में हमने उसे एक ऐसे से टैंक में रखा जहां पे स्लज नीचे बैठ जाता है, स्किमर से हम ऊपर की चीजें रिमूव कर देते हैं, स्क्रेपर से हम स्लज को रिमूव कर देते हैं और जो पानी हमारे पास बचा उसे क्लैरिफाइड वाटर बोला जाता है, जिसे अब हम यहां भेजते हैं। देखिए Air is pumped into the clarified water to help the aerobic bacteria to grow. तो बेटा अब हम क्या करते हैं, एनारोबिक बैक्टीरिया जिनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, एरोबिक बैक्टीरिया ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, तो अब हम इस क्लैरिफाइड वाटर में एयर को पंप करते हैं ताकि एरोबिक बैक्टीरिया क्या करना शुरू करे, ग्रो करना शुरू करे। और हम क्यों ग्रो करवा रहे हैं एरोबिक बैक्टीरिया को? ताकि जो भैया थोड़ी बहुत भी इम्प्योरिटी बच गई है ना, अब भाई डिटॉल भी ना 99.9% जर्म्स को ही मारता है, 0.1% वहां भी रह जाते हैं। तो बेटा जो तीन स्टेप्स हुए, माना कि ऑलमोस्ट सारी चीजें अलग हो चुकी हैं, बट अगर अभी भी भैया थोड़ी सी चीजें बच गई है ना, इतू सी, उनके लिए क्या करते हैं, देखिए the bacteria, the aerobic bacteria consumes the human waste, food waste, soaps and other unwanted matter still remaining in the clarified water. तो clarified water में अगर इतू सी भी कोई चीज बची है तो वो बैक्टीरिया क्या करते हैं, उसे कंज्यूम कर लेते हैं। ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखिए, after several hours the suspended microbes settle at the bottom of the tank as activated sludge. तो बेटा ये जितने भी हमारे माइक्रोब्स थे, ये क्या हमारे एरोबिक बैक्टीरिया वगैरह, ये जितने भी हमारी चीजें थी, ये कुछ टाइम बाद, अब हमने यहाँ से तो रिमूव कर दिया, सारी चीजों को कंज्यूम करा दिया, अब इस पानी को हम फिर छोड़ देते हैं डू नॉट डिस्टर्ब का साइन लगा के, ठीक है। अब जब हमने इसको छोड़ दिया तो बेटा इसका सारा जो भी हमारे बैक्टीरियाज वगैरह थे, देखिए द सस्पेंडेड माइक्रोब्स, जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे वो नीचे बैठने लगते हैं, जिसे बेटा जी कहा जाता है एक्टिवेटेड स्लज। स्लज नीचे बैठ गया, पानी को हम ऊपर से रिमूव कर लेते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया। तो अब देखो जैसे वहां पे हमने स्लज का यूज करा था, वैसे ही बेटा इस एक्टिवेटेड स्लज को ड्राई करा जाता है और इसको मैन्योर की तरह यूज करा जाता है। तो देखिए the water is removed by sand drying beds और मशीन्स। तो जो ऊपर का हमारा पानी है उसको हम मशीन्स की हेल्प से रिमूव कर लेते हैं, और जो नीचे की हमारी एक्टिवेटेड स्लज थी उसको बेटा हम ड्राई करते हैं और उसको मैन्योर की तरह यूज करते हैं। वो सारे बेटा न्यूट्रिएंट्स और सारी चीजें सॉइल को वापस पहुंचा देते हैं। तो बेटा क्लियर हुए ये चार स्टेप्स, क्लियर हुए कि नहीं हुए? और बेटा इन चार स्टेप्स के बाद जो पानी हमें मिलता है, now that is safe enough कि हम उसे वाटर बॉडीज में जो है डंप कर सकें। भैया इतना भी साफ नहीं हुआ है कि पानी को ग्लास में डाल के पी लो उसे, नहीं, बट अब वो इतना सेफ हो चुका है, उसको हमने इतना ट्रीट कर दिया है कि अब हम उसे वाटर बॉडीज में डाल सकते हैं, धड़म करके डंप कर सकते हैं। तो देखिए बेटा, the treated water has very low level of organic material and suspended matter. It is discharged into a sea, a river और इनटू द ग्राउंड. ठीक है बेटा, बाकी काम जो है वो नेचर कर लेती है।
But sometimes it is necessary to disinfect the water with chemicals like chlorine and ozone before releasing it into the distribution system. और बेटा पानी को फर्दर डिसइंफेक्ट करने के लिए हम उसे केमिकल्स लाइक ओजोन और क्लोरीन से ट्रीट कर सकते हैं before dumping it into the water bodies. तो हमने केमिकल ट्रीटमेंट भी देख ली, ठीक है बेटा, क्लियर है, समझ आया आपको कि नहीं आया कि कैसे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से क्या है भैया, पानी जो है वो साफ हो रहा है। ठीक है बेटा, चलिए अब आगे चलते हैं और ये देखते हैं कि हम एक एक्टिव सिटीजन कैसे बन सकते हैं। भाई सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसे समझना भी है और उसे अपने जीवन में अप्लाई भी करना है कि हम क्या कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, है कि नहीं। तो आइए देखते हैं बेटा, waste generation is a natural part of human activity. बेटा अभी जब से चैप्टर शुरू हुआ है हमने ये देख लिया कि चाहे अनचाहे, जाने अनजाने हम कितना सारा जो वेस्ट है वो जनरेट कर रहे हैं। बट हम क्या कर सकते हैं, we can limit the type of waste and the quantity of waste produce. हम क्या कर सकते हैं कि हम जो है कम वेस्ट प्रोड्यूस करें, थोड़ा ध्यान रखें कि भैया हमें वेस्ट जो है वो कम प्रोड्यूस करना है। ठीक है, उसके बाद बेटा हम आगे क्या कर सकते हैं, often we have been repelled by the offensive smell. The sight of open drains is disgusting. The situation worsens in the rainy season. तो बेटा हमने देखा है अपने जीवन में कभी ना कभी हमने देखा ही होगा कि जो नाले हैं वो खुले पड़े होते हैं, बारिश का पानी उनमें जा रहा है, वो ओवरफ्लो कर रहे हैं, गंदी स्मेल आ रही है, जगह जगह पूरी रोड पे जो है गंदा पानी, सीवेज जो है वो फैल गया है। तो बेटा वो सब किसकी पार्टी हो रही है, हमारी नहीं हो रही है, ये जो बेटा इंसेक्ट्स हैं, जो मस्कीटोज हैं, ये उनकी पार्टी हो रही है। वहां पे क्या होता है, ब्रीडिंग शुरू हो जाती है। देखिए, when the drains start overflowing, most unhygienic and unsanitary conditions prevail. Flies, mosquitoes and other insects जो है उनकी ब्रीडिंग शुरू हो जाती है भैया, उनकी पार्टी शुरू हो जाती है। तो हमें क्या करना है, हमें एक्टिव सिटीजन बनना है और हमें क्या करना है, हमें अपने नियर बाय अथॉरिटीज को अप्रोच करना है कि देखिए ये प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं, आप इन्हें ठीक कराइए। You can be an enlightened citizen and approach the municipality और the gram panchayat, insist that the open drains be covered. ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखिए, if the sewage of any particular house makes the neighbourhood dirty, you should request them to be more considerate about others health. बेटा कभी कभार कुछ घर ऐसे होते हैं जो बड़ा ज्यादा सीवेज यू नो जनरेट करते हैं, नेबरहुड में गंदगी फैलती है, तो आप जाके उन्हें बड़े पोलाइटली, बड़े बड़े अच्छे से उन्हें एनलाइटन कर सकते हैं कि देखिए कोई बात नहीं, आपको अपने आसपास के लोगों की हेल्थ का चिंता नहीं है, कोई नहीं, अपनी हेल्थ की तो चिंता करो ना। ये जो इतना सीवेज प्रोड्यूस हो रहा है, अब आप उनको समझाओ भाई, पूरा अभी lecture दिखाना ये वाला कि कितना हार्मफुल है, कितनी डिजीजेस कॉज कर सकता है। तो we can be you know we can request them कि वो दूसरों की हेल्थ के लिए और अपनी हेल्थ के लिए भी क्या रहे, कंसिडरेट रहें। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया। अब देखिए हमने कहा कि वेस्ट जनरेट नहीं करना, तो आखिरकार मैम हम अपने घर पे क्या कर सकते हैं? What are the housekeeping practices which can be you know we can use in our daily lives, we can inculcate in our lives, ताकि हम वेस्ट को जनरेशन, वेस्ट की जनरेशन कम करें। One of the ways to minimize or eliminate waste and pollutants at their sources is to see what you are releasing down the drain. पहले ध्यान दो कि यार ये मुझे ड्रेन में डालना है कि नहीं, ये अगर पानी में जाके मिल गया तो क्या होगा। तो देखिए बेटा, जो हमारे कुकिंग ऑयल हैं और फैट्स हैं, भाई हमने कढ़ाई में कुछ तला, कढ़ाई को सिंक में धो रहे हैं, उसमें तेल था, धड़ाम करके उसको ड्रेन में डाल दिया, तो बेटा वो जो ऑयल्स होते हैं, वो फैट्स जो होते हैं, वो क्या करते हैं, वो आगे जाके पाइप्स को ब्लॉक कर देते हैं, पानी इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, समझ ही सकते हो आप भाई। तो क्या होता है, ऑयल और फैट्स को बेटा डस्टबिन में फेंके, ना कि ड्रेन में फेंके। Throw them in the dustbin, not the drain. Next, chemicals like paints, solvents, insecticides, motor oil, medicines may kill the microbes that help to purify water. तो बेटा ये जो सारे केमिकल्स हैं among many others like paints, solvents, insecticides, etcetera, ये अगर आप ड्रेन में डालते हैं तो ये उन माइक्रोब्स को, उन माइक्रोब्स को बेटा मार देते हैं जो वाटर को प्यूरिफाई करने में मदद करते हैं। तो क्या करना है, do not throw them down the drain, drain में भैया नहीं डालना है। यूज्ड टी लीव्स, भाई जो चाय पत्ती है, solid food remains, soft toys, cotton, sanitary towels etcetera should also be thrown in the dustbin. These wastes, यहाँ पे बेटा चोक लिखा है, चोक द ड्रेन्स। तो बेटा आप खुद सोचो, आपका कोई टॉय था, सॉफ्ट टॉय, क्या हुआ, खराब हो गया, हमने क्या करा, नाली में डाल दिया। सोचो आगे जाके वो नाली के किसी रास्ते में जाके कहीं अटक गया है, पीछे जो है पानी जो है नाली के वो इकट्ठा हो ही जा रहा है, हो ही जा रहा है, ओवरफ्लो कर रहा है, कितना ज्यादा प्रॉब्लम है। तो हमें क्या करना है, ऐसी चीजों को बेटा ड्रेन्स में नहीं डालना है। ड्रेन में, नाली में कोई चीज डालने से पहले सोचिए कि क्या अगर मैं इसे ड्रेन में डालूंगा तो कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी, अगर मैं इसे ड्रेन में डालती हूँ तो कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी। हमें भी क्या बनना है बेटा, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स बनना है, ठीक है। चलिए बेटा आगे चलते हैं।
अब क्या है बेटा, नेक्स्ट हमारा ये एक बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है जिसका नाम है सैनिटेशन एंड डिजीजेस। सैनिटेशन आप लोग जानते हैं, हाइजीन, साफ साफ सुथराई जो कहते हैं, जिसको कहते हैं ना cleanliness is next to godliness, ठीक है बेटा। तो अगर कहीं पे बहुत अच्छी सैनिटेशन है, बहुत अच्छी हाइजीनिक कंडीशंस हैं, तो डिजीजेस नहीं होंगी भैया। इन लोगों का बहुत ही गहरा रिश्ता है इन दोनों का। अगर कहीं पे सैनिटेशन है तो वहां पे डिजीजेस जो है नई नहीं होंगी, ठीक है। Poor sanitation and contaminated drinking water is the cause of a large number of diseases. तो ये, ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं बेटा कि पुअर सैनिटेशन है, पीने का पानी में गंदगी मिली हुई है, कंटामिनेंट्स है, तो क्या होगा, डिजीजेस होंगी भैया। A very large fraction of our people defecate in the open or dry river beds, on railway tracks, near fields and many a time directly in the water. तो बेटा देखिए हमारी जो कंट्री है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेटेड है, तो उस वजह से काफ़ी एक लार्ज फ्रैक्शन है लोगों का जो क्या करते हैं, ओपन में डेफिकेशन करते हैं, रिवर्स के आसपास करते हैं बेटा, रेलवे ट्रैक्स पे करते हैं, फील्ड्स में जाते हैं या फिर डायरेक्टली इन द वाटर। और बेटा एक अनट्रीटेड ह्यूमन वेस्ट जो है अगर उसे ट्रीट नहीं कर रहे हैं, जैसे हमने पूरा पढ़ा ना कि हम क्या कर रहे हैं, उसकी ट्रीटमेंट करके उसको डिकम्पोज करके बायोगैस प्रोड्यूस कर रहे हैं, ट्रीटमेंट तो कर रहे हैं ना हम उसकी, वहां पे भी हमने उसको एम ही नहीं छोड़ दिया। तो बेटा अनट्रीटेड ह्यूमन एक्सक्रीटा जो है वो एक बहुत ही बड़ा हेल्थ हजार्ड है। क्यों बेटा? It may cause water pollution and soil pollution. बेटा नदियों में मिल गया, पानी में मिल गया, आप खुद ही ये सिचुएशन इमेजिन कर सकते हैं। क्या आप वो पानी कंज्यूम करना चाहेंगे जिसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा है? Obviously the answer is no. Both the surface water and the ground water get polluted. ठीक है बेटा। नेक्स्ट देखिए, ground water is a source of water for the wells, tube wells, springs and many rivers. अगर बेटा वो ह्यूमन एक्सक्रीटा जो है वो ग्राउंड वाटर में जाके मिल गया, ग्राउंड वाटर से बेटा ट्यूब वेल्स चलते हैं, स्प्रिंग्स, रिवर्स, इन सब में पानी आता है। सोचिए, जस्ट इमेजिन। ठीक है बेटा, thus it becomes the most common route for water borne diseases. जो बेटा हमारी कंट्री में बड़ी मूवीज भी बनती हैं अवेयरनेस फैलाने के लिए, जस्ट एक छोटा सा एक्ट जो है बेटा इतनी सारी डिजीजेस कॉज कर सकता है। They include cholera, typhoid, polio, meningitis, hepatitis and dysentery. तो बेटा इस सैनिटेशन को मेंटेन करने के लिए आइए देखते हैं कि क्या ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट्स करे गए हैं फॉर सीवेज डिस्पोजल। अब बेटा जो बड़े शहर है ना, वहां पे तो एक काफी एक्सटेंसिव और वाइड नेटवर्क होता है सीवर्स का, ठीक है, वहां पे उतनी प्रॉब्लम नहीं आती। बट दूसरी जगहों पे बेटा जहां पे या तो बहुत ही कम सीवर्स हैं या फिर है ही नहीं, वहां पे क्या करा गया है, वहां पे बेटा सैनिटेशन को इंप्रूव करने के लिए low cost on site sewage disposal systems का यूज करा गया है। किसका बेटा?
On site sewage disposal systems, जैसे कि बेटा सेप्टिक टैंक हो गए, केमिकल टॉयलेट्स हो गए, कंपोस्टिंग पिट्स हो गई। तो बेटा ये जितने भी हमारे डिफरेंट एग्जांपल्स हैं of the on site sewage disposal systems, ये बेटा इनका प्रयोग करा जाता है सैनिटेशन को मेंटेन करने के लिए। देखिए बेटा सेप्टिक टैंक कहाँ सूटेबल है? जहां पे सीवरेज सिस्टम है ही नहीं, जहां पे सीवरेज सिस्टम है ही नहीं। बेटा सोचो जहां पे सीवर्स ही नहीं है तो वहां कैसे होता होगा, कैसे सैनिटेशन मेंटेन होती होगी, कितना मुश्किल है। तो बेटा ये हैं हमारे ऑल्टरनेटिव्स। तो बेटा सेप्टिक टैंक जो है बेटा वहां यूज होते हैं जहां पे सीवेज सिस्टम है ही नहीं, हॉस्पिटल्स वगैरह में, या फिर आइसोलेटेड बिल्डिंग्स भैया जो बड़ी दूर दूर है। अब एक कोई घर बना हुआ है कहीं दूर, उसके लिए पूरा पाइपलाइन नेटवर्क बिछाना तो बड़ा मुश्किल है ना, तो इसलिए बेटा इन ऑल्टरनेटिव्स का प्रयोग करा जाता है। ठीक है बेटा, क्लियर है, समझ आया। देखिए some organisations offer hygienic on site human waste disposal technology. भाई देखो यहाँ पे क्या होता है, जो बेटा एक्सक्रीटा आया टॉयलेट सीट से, ठीक है, किसी ने वॉशरूम यूज करा, जो एक्सक्रीटा आया उसको डायरेक्टली भेज देते हैं भैया बायोगैस प्लांट में। और अब आप पढ़ चुके हो कि कैसे बायोगैस प्रोड्यूस होती है, वहां पे बेटा बायोगैस प्रोड्यूस की जाती है और वो क्या है, फ्यूल की तरह यूज हो सकता है बेटा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के लिए यूज करी जा सकती है। तो देख रहे हैं आप बेटा कि कैसे कैसे एक तो सैनिटेशन भी, एक तीर से दो निशाने हो गए, सैनिटेशन के लिए भी ऑल्टरनेटिव्स हो गए और हमारा एक बहुत ही अच्छा फ्यूल भी प्रोड्यूस हो गया जो कि क्या है बेटा, बायोगैस है। हायर क्लासेस में आप इसको अच्छे से और पढ़ेंगे। ठीक है बेटा, ये तो हमारा हो गया। अब बेटा जैसे कहते हैं ना, भगवान भी वहां वास करते हैं जहां स्वच्छता होती है। तो बेटा देखिए कैसे हम पब्लिक प्लेसेस पे सैनिटेशन मेंटेन कर सकते हैं। Poor sanitation in crowded places can result in the spread of diseases. तो बेटा अगर पब्लिक प्लेसेस पे सैनिटेशन नहीं है तो क्या होगा, डिजीजेस होगी। So all the waste material produced at public places must be disposed of properly. तो जितना भी वेस्ट प्रोड्यूस हो रहा है बेटा, इस चैप्टर में हम यही पढ़ते आ रहे हैं कि उसको बहुत ही केयरफुली डिस्पोज ऑफ करना है। आपने चिप्स का पैकेट खाया, डस्टबिन दूर है तो ये नहीं जमीन पे ही गिरा दिया। बेटा हम तो यही कर सकते हैं ना, हम जाके सीधा उसको वहां पे नहीं डाल सकते, डंपिंग ग्राउंड्स वगैरह पे तो नहीं जा सकते। हम क्या कर सकते हैं, हमारे नियर बाय जो डस्टबिन हैं उसमें हम वेस्ट डाल सकते हैं। अगर डस्टबिन नहीं है बेटा, एक पॉलिथीन रखिए आप अपने पास बैग में, उसमें आप डालते रहिए, घर जाके डस्टबिन में डाल दीजिए। देखिए, if all the waste produced at public places are not disposed of regularly and properly, even epidemics could break out, diseases break out हो सकती है। ठीक है, It is the responsibility of the municipality of the area to maintain sanitation. तो बेटा म्यूनिसिपैलिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हाइजीनिक कंडीशंस को मेंटेन करने की, बट ये नहीं कि वही करेंगे सब कुछ। हमने तो भैया चिप्स का पैकेट और कोका कोला की बॉटल यहाँ गिरा दी, म्यूनिसिपैलिटी वाले आएंगे, उठाएंगे, डस्टबिन में डालेंगे। नो, that is wrong. हम क्या कर सकते हैं बेटा? देखिए, we can contribute in maintaining sanitation at public places by simple practices. क्या क्या बेटा? We should not scatter the rubbish such as paper, food waste, packets, empty plastic water bottles, etc. in public places. जैसे कि मैंने आपको बताया, गिरा मत दो उनको एवी नीचे। The rubbish should be put बेटा in dustbins provided for this purpose. If however a dustbin is not available at a public place, तो आप क्या करो, उसको घर ले जाओ एंड then अपने घर के डस्टबिन में डालो, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, we should not spit in public places. ये तो बेटा हम पता ही है, कॉमन कर्टसी होती है। We should never urinate on the road side, ये भी बेटा कॉमन कर्टसी है, ठीक है। समझ आ गया। आप इनमें और भी अपने you know ideas add कर सकते हैं कि कैसे हम पब्लिक प्लेसेस पे सैनिटेशन मेंटेन कर सकते हैं। ये नहीं कि मैम ने तीन लिखवा दी तो बस यही तीन तरीके हैं। What ever you feel like, जो भी बेटा जेन्युइन है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो बेटा इसी के साथ हम आ जाते हैं अपने इस लेक्चर के एंड पे। तो इस चैप्टर wastewater story से आखिर हमें क्या सीख लेनी चाहिए, हमने क्या सीखा? तो बेटा हमने ये सीखा या फिर हमें ये सीख लेनी चाहिए कि सबसे पहले तो हमें वाटर को कंजर्व करना है। क्या करना है? वाटर को कंजर्व करना है। उसी के साथ साथ बेटा ये हमारी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम वाटर सोर्सेस को क्या रखें, साफ रखें, स्वच्छ रखें और अपने जीवन में सैनिटेशन प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करें, ठीक है बेटा। अगर हर बच्चा थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूशन भी शो करेगा ना, तो we can make this world a better place. तो इसी के साथ बेटा ये लेक्चर खत्म होता है। I hope कि आपको सब समझ आया होगा, मुझसे पढ़ने में मजा आया होगा। That's all for today from my side. Tata bye bye, sayonara बच्चों। पर भाई अभी सायोनारा नहीं हुआ है, जल्दी से मुझे कमेंट्स में बता देना कि क्या ये चैप्टर क्रिस्टल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। चलो भाई, बाय बाय।